नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आदिवासी धर्म कोड क्यों हटाया? चंपई सोरेन ने कांग्रेस से मांगा जवाब। चंपई सोरेन ने आदिवासी धर्म कोड की बात करते हुए कांग्रेस पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि Jharkhand समेत पूरे देश का आदिवासी समाज यह जानना चाहता है कि अंग्रेजों के जमाने 1871 से ही हर जनगणना में आदिवासी धर्म कोड का विकल्प उपलब्ध था। आज़ादी के बाद पहली जनगणना उन्नीस सौ इक्यावन में भी यह व्यवस्था थी, तो फिर 1961 में कांग्रेस ने उसे क्यों हटाया? आज आदिवासी अधिकारों पर भाषण दे रहे इन लोगों को बताना चाहिए कि जिस आदिवासी धर्म कोड को हटाने की हिम्मत अंग्रेज भी नहीं कर पाए, तो उसे कांग्रेस सरकार ने कैसे हटा दिया। चंपई ने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा है कि इंडिया गठबंधन के घटक दलों को पहले कांग्रेस से पूछना चाहिए कि आदिवासी समाज के खिलाफ इस गद्दारी की वजह क्या है। बीजेपी ने छियासठ सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान किया। Jharkhand विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा ने अपने कोटे की अड़सठ में से छियासठ सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है। 15 अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक हुई थी। इसके बाद शनिवार को पार्टी के मुख्यालय प्रभारी सह राष्ट्रीय महासचिव अरुण सिंह ने सूची जारी की है। पार्टी ने राज्य की जिन छियासठ सीटों पर प्रत्याशियों के नाम की घोषणा की है, उनमें रांची से विधायक सीपी सिंह को फिर मौका दिया गया। वहीं कांके से विधायक समरी लाल का टिकट काटकर यहां से पार्टी के पूर्व विधायक जीतू चरण राम को उतारा गया है। वहीं हटिया सीट से नवीन जायसवाल को टिकट दिया गया। बता दें कि एनडीए में भाजपा को अड़सठ, आजसू पार्टी को दस और जदयू को दो और लोजपा को एक सीट मिली है। झामुमो कांग्रेस सत्तर सीटों पर लड़ेंगे चुनाव। Jharkhand विधानसभा चुनाव में इंडिया गठबंधन के घटक दल झामुमो और कांग्रेस सत्तर सीटों पर अपना प्रत्याशी देंगे। यह जानकारी सीएम Hemant Soren ने शनिवार को कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी गुलाम अहमद मीर के साथ अपने आवास पर पत्रकारों को दी है। उन्होंने कहा है कि शेष ग्यारह सीटें इंडिया गठबंधन के दूसरे दलों को दी जाएगी। इस मौके पर हेमंत ने जोर दिया है कि 2019 का चुनाव झामुमो, कांग्रेस और राजद ने मिलकर लड़ा था। इस बार इसका दायरा बढ़ाते हुए वाम दल को भी गठबंधन का हिस्सा बनाया गया है। ऐसे में जो भी राजनीतिक दल अभी दूर हैं, आ रहे हैं, उन्हें शामिल करते हुए ग्यारह सीट दी जाएगी। सत्तर सीटों में झामुमो और कांग्रेस के हिस्से में कितनी कितनी सीटें आएंगी, इस सवाल पर Hemant Soren ने कहा है कि स्थिति जल्द ही स्पष्ट कर दी जाएगी। कम वेतन पर सरकार लंबे समय तक काम नहीं करा सकती, कोर्ट। Jharkhand उच्च न्यायालय ने अनुबंध कर्मियों के सेवा विस्तार को लेकर दायर याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए कहा है कि सरकार किसी भी व्यक्ति को कम वेतन पर लंबे समय तक काम नहीं करा सकती। संविदा कर्मियों से कम वेतन पर लंबे समय से काम लेकर सरकार शोषण नहीं कर सकती। सरकार जिन पदों पर लंबे समय से काम कर ले रही है और यह पद भविष्य में भी बने रह सकते हैं तो इन पर नियमित नियुक्ति की जानी चाहिए। Chief justice M S Ramchandra Rao और जस्टिस दीपक रोशन की अदालत ने आइता उरांव समेत एक सौ अंठावन याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए मौखिक रूप से यह बातें कही है। अदालत ने इस मामले में सरकार को नोटिस जारी कर जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। बता दें, विभिन्न सरकारी विभागों और पंचायतों में कार्यरत कर्मचारियों ने सेवा विस्तार के लिए एकल पीठ में याचिका दायर की थी। इसमें कहा गया था कि सरकार के विभिन्न कार्यक्रमों में अनुबंध पर लगातार 10 साल से अधिक समय से काम कर रहे हैं, लेकिन सरकार अब तक सेवा विस्तार नहीं कर रही है। Jharkhand को एक पॉइंट तीन छः लाख करोड़ रुपए लौटाए केंद्र, कल्पना सोरेन। गांडेय के विधायक कल्पना मुर्मू सोरेन ने शनिवार को पारगो तिलैया की सभा में केंद्र सरकार पर Jharkhand सरकार के साथ भेदभाव करने का आरोप लगाया है। कहा है कि आज केंद्र के पास Jharkhand का एक लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपए बकाया है, उस पैसों को मोदी सरकार नहीं दे रही। पैसे मांगे जाने पर राज्य के मुख्यमंत्री पर दबाव बनाने के मकसद से उन्हें जेल भिजवाया गया, लेकिन उन्हें शायद यह पता नहीं है कि Jharkhand हमेशा से आंदोलन की धरती रही है। दबाव और षड्यंत्र का कोई प्रभाव यहाँ पड़ने वाला नहीं। गुरुजी शिबू सोरेन, ए के सहाय और विनोद बिहारी महतो ने इसी डुमरी की धरती से झामुमो की नींव रखी थी। उनके साथ मंत्री बेबी देवी भी थी। उन्होंने कहा है कि Jharkhand की महिलाओं को सबला बनाने के लिए मैया सम्मान योजना लाई गई। इसे एक हजार रुपये से अढ़ाई हजार करने का फैसला कैबिनेट में लिया गया। पहली बार इस सरकार ने आधी आबादी को सम्मान दिया है। करवा चौथ का व्रत आज। सनातन धर्म में सुहागिनों की करवा चौथ का व्रत रविवार को मनाया जाएगा। कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को रखने का विधान है। इस दिन विवाहित महिलाएँ पति की लंबी उम्र के लिए व्रत रखती है। वहीं कुंवारी कन्याएँ अच्छे वर की कामना के लिए भी करवा चौथ का व्रत करती है। यह व्रत निर्जला रखा जाता है। करवा चौथ के व्रत के दौरान सौभाग्यवती महिलाएँ रात के समय चाँद देखकर इस व्रत का पालन करेंगी। वहीं चंद्रोदय के समय चंद्रदेव को अर्घ देकर पर्व का समापन करेंगी। इस दिन महिलाएँ चाँद निकलने तक अन्न जल का त्याग करती है। उसके बाद शाम को छलनी से चाँद देखकर और पति की आरती उतार कर अपना व्रत खोलती हैं। Jharkhand में गुलाबी ठंड ने दी दस्तक। दुर्गा पूजा के समापन के साथ ही Jharkhand में गुलाबी ठंड ने दस्तक दे दी है। बता दें, शनिवार की सुबह सीजन का पहला कुहासा देखा गया। कोहरा सुबह छह बजे तक छाया रहा। सुबह सुबह हल्की सर्द जैसी हवाएँ भी चलती रही। इन हवाओं से प्रतीत हो रहा है कि लोगों को ठंड आने का एहसास कराया जा रहा है। अचानक मौसम में आए बदलाव से तापमान में कमी आ गई है। मंद मंद बहती ठंडी हवा में कोहरे के बीच लोगों ने सैर का आनंद लिया। इस दौरान वाहनों की रफ्तार भी धीमी दिखाई दी। सुबह छह बजे के बाद धूप खिलना शुरू हुआ। सुबह और दोपहर के तापमान में भी अंतर रहा। जहां सुबह का तापमान 25 डिग्री के आसपास रहा, वहीं दोपहर भी 30 डिग्री के आसपास पहुँच गया।
कमलेश सिंह के खिलाफ भाजपा कार्यकर्ताओं का विद्रोह। हुसैनाबाद विधानसभा क्षेत्र के भाजपा कार्यकर्ता व मंडल अध्यक्षों ने शुक्रवार को स्थानीय रिद्धि सिद्धि होटल में चुनाव संगोष्ठी आयोजित की है। इस संगोष्ठी में भाजपा के वरिष्ठ कार्यकर्ता, मंडल अध्यक्ष, बूथ अध्यक्ष, महिला, किसान व युवा मोर्चा के सदस्यों ने बागी तेवर दिखाए हैं। सभी ने एक स्वर में कहा है कि भाजपा में शामिल हुए विधायक कमलेश कुमार सिंह को भाजपा यदि टिकट देती है तो वे उनका साथ नहीं देंगे। सभी संयुक्त रूप से वरिष्ठ भाजपा नेता विनोद कुमार सिंह को हुसैनाबाद विधानसभा क्षेत्र से चुनाव मैदान में उतारने और उनके पक्ष में काम करेंगे। विनोद कुमार सिंह ने शीर्ष नेतृत्व पर भरोसा जताते हुए कहा है कि उन्हें विश्वास है कि पार्टी का निर्णय उनके पक्ष में होगा। फैसला उनके पक्ष में नहीं होता है तो दो दिन में अपने सहयोगियों संग विचार विमर्श कर निर्णय लेंगे। सीएम हेमंत 24 को करेंगे नामांकन। मुख्यमंत्री Hemant Soren 24 अक्टूबर को बरहेट विधानसभा सीट से नामांकन करेंगे। यह जानकारी झामुमो जिला अध्यक्ष शाहजहां अंसारी ने दी है। दो बार से यहां से Hemant Soren चुनाव जीत रहे हैं। वहीं इस सीट के इतिहास की बात करें तो उन्नीस सौ नब्बे में हेमलाल मुर्मू ने कांग्रेस प्रत्याशी थॉमस हांसदा से यह सीट छीन ली थी। इसके बाद से इस विधानसभा सीट पर लगातार झामुमो ने कब्जा बनाए रखा है। झामुमो जिला अध्यक्ष शाहजहां अंसारी के मुताबिक सीएम तेईस अक्टूबर को साहेबगंज पहुँच जाएँगे। रात्रि विश्राम पटना आवास में करेंगे। सुबह में भोगनाडीह जाएँगे, जहां शहीद सिद्धू कान्हू की प्रतिमा पर माल्यार्पण करेंगे। उसके बाद पर्चा दाखिल करने के लिए जिला मुख्यालय के लिए रवाना हो जाएँगे। Jharkhand के नए DGP Ajay Kumar Singh, senior IPS अफसर अजय कुमार सिंह झारखंड के नए डीजीपी नियुक्त किए गए हैं। इससे पहले भी वे राज्य के डीजीपी रह चुके हैं। वे फिलहाल Jharkhand police housing corporation limited के अध्यक्ष सह प्रबंध निदेशक पद पर पदस्थापित थे। चुनाव आयोग के निर्देश पर अनुराग गुप्ता को तत्काल प्रभाव से डीजीपी पद से हटा दिया गया है। गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने नए डीजीपी की नियुक्ति को लेकर अधिसूचना भी जारी कर दी है। बता दें कि उन्नीस सौ नवासी बैच के आईपीएस अफसर अजय कुमार सिंह को एक बार फिर से Jharkhand डीजीपी की जिम्मेदारी दी गई। नीरज सिन्हा के सेवानिवृत्ति होने के बाद उन्हें Jharkhand का नया डीजीपी बनाया गया था। इससे पहले वे एसीबी का डीजी और Jharkhand police housing corporation limited का अध्यक्ष रह चुके हैं। रांची से दो शहरों के लिए सीधी विमान सेवा शुरू। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से गोवा और जयपुर के लिए डायरेक्ट फ्लाइट के इंतजार में है तो आपके लिए बड़ी खुशखबरी है। दरअसल डीजीसीए ने इन दो शहरों में सीधी विमान सेवा के लिए हरी झंडी दे दी है। जानकारी के अनुसार 30 अक्टूबर तक इन शहरों में सीधी विमान सेवा शुरू हो जाएगी। यात्रियों का इस बाबत पहले ही सूचना दे दी जाएगी। अभी तक डेट और समय की सूचना जारी नहीं की गई है। इस संबंध में रांची एयरपोर्ट के अधिकारी ने बताया है कि डीजीसीए ने विंटर शेड्यूल के दौरान जयपुर और गोवा के लिए नई विमान सेवा शुरू करने की अनुमति दे दी है। फिलहाल समय सारणी और अन्य जानकारी लिखित नहीं दी गई है। इसके साथ ही बेंगलुरु के लिए एक अन्य विमान भी 30 अक्टूबर से शुरू हो जाएगा।
पीएम आदिवासियों को सम्मान देते हैं पर छीन लेते हैं राहुल गांधी। लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी ने शनिवार को रांची में आयोजित संविधान सम्मान सम्मेलन में भाग लिया। इसमें राज्य के प्रबुद्ध जनों के साथ संविधान, देश में वर्तमान हालात और उसके समाधान की बात की है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री कहते हैं कि पिछड़े दलितों, आदिवासियों का सम्मान करेंगे और उनके हाथों से उनकी शक्ति ले लेते हैं, सम्मान देते हैं और पावर छीन लेते हैं। ऐसा कर वे संविधान को खोखला करना चाहते हैं। लोकसभा चुनाव के दौरान हम लोगों ने संविधान दिखाया और कहा है कि हम इसकी रक्षा करेंगे। स्थिति यह रही कि चुनाव के बाद प्रधानमंत्री भी संविधान को सिर से लगाते दिखे। उन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार बिरसा मुंडा, गुरु नानक, भगवान बुद्ध, महावीर, महात्मा गांधी, अंबेडकर समेत अन्य महापुरुषों की सोच पर हमला कर रही है। उनके पास धन, संवैधानिक संस्थाएं, मीडिया हाउस जरूर है, लेकिन हमारे पास सच्चाई है। हमें कुछ और नहीं चाहिए, जब तक सच रहेगा सारा न्याय मिलेगा। रांची में 2000 दागियों की सूची तैयार। रांची पुलिस विधानसभा चुनाव शांतिपूर्ण और निष्पक्ष रूप से कराने में जुट गई है। एक तरफ पुलिस वारंटियों की धरपकड़ शुरू कर दी है, दूसरी तरफ दागियों पर शिकंजा कसा जा रहा है। रांची पुलिस ने जिले भर में 2000 दागियों की सूची तैयार की है। जानकारी के अनुसार सूची में उन दागियों के नाम अंकित हैं जो प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से चुनाव एवं अन्य मामलों में किसी तरह के विवाद में शामिल रहे होंगे। पुलिस की ओर से सभी दागियों को धारा 107 का नोटिस भेजा गया। उन दागियों को चेतावनी भी दी गई है कि चुनाव के दौरान अगर किसी तरह का विवाद होता है और जांच में उनकी संलिप्तता आती है तो ऐसी स्थिति में उन पर प्राथमिकी दर्ज कर उन्हें जेल भेजा जाएगा। देवघर में किसानों के बीच बांटे जाएंगे गेहूं के बीज। नेशनल सीड्स कॉरपोरेशन से कृषि विभाग को 3000 क्विंटल गेहूं का बीज स्वीकृत किया गया है। देवघर जिले में किसानों के बीच पचास फीसदी अनुदान पर गेहूं का बीज दिया जाएगा। कृषि विभाग के अनुसार नेशनल सीड कॉरपोरेशन लिमिटेड के अधिकृत विक्रेता सहित पैक्सों के माध्यम से किसानों के बीच गेहूं का वितरण किया जाएगा। कृषि विभाग व सहकारिता विभाग से पैक्सों द्वारा बीज का वितरण किया जाएगा। विभाग ने अनुदानित दर उन्नीस सौ छियानवे रुपये पचास पैसा प्रति क्विंटल निर्धारित किया है। वहीं रजिस्टर्ड किसानों को अधिकृत विक्रेता व पैक्सों में बीज मिलेगा। संबंधित पैक्सों को ड्राफ्ट के माध्यम से बीज मंगवाने पड़ेंगे। विभाग ने संबंधित अधिकृत विक्रेता व पैक्स अध्यक्ष को जल्द से जल्द ड्राफ्ट लगाने का निर्देश दिया है ताकि किसानों को समय पर बीज उपलब्ध किया जा सके। धन्यवाद।